तो ये बात तो हम सभी जानते हैं कि बॉलीवुड ने हमें एक से एक बढ़िया फिल्म भी दी है और एक से एक बेकार फिल्में भी दी हैं। और इस बात में भी कोई शक नहीं है कि बॉलीवुड ने हमको एक से बढ़कर एक patriotic movies भी दी हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं बॉलीवुड की उन 10 फिल्मों के बारे में जिन्होंने हमारा सीना गर्व से चौड़ा किया और उनकी रिलीज़ के टाइम पे भी हमने उन्हें खूब पसंद किया था और आज भी हम उन्हें खूब पसंद करते हैं। और जब भी हम उन्हें कभी टीवी पे या फिर किसी ओटीटी पे देखते हैं तो हमें उनको देखते वक्त एक अलग सी खुशी महसूस होती है। इन शॉर्ट, आज हम बात करने वाले हैं बॉलीवुड की top 10 best patriotic movies के बारे में। और हाँ, ये लिस्ट मेरी पर्सनल लिस्ट है, तो ज़रूरी नहीं कि आपके और मेरे थॉट्स मैच करते हों। और इस टॉप 10 मूवीज़ की लिस्ट के बाद मैं आपको बताऊंगा बॉलीवुड के टॉप 10 पेट्रियाटिक सॉन्ग्स की लिस्ट। तो चलिए बिना कोई देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। हाँ, आज बकवास नहीं करूँगा, और अगर मेरे आसपास से शोर आ रहा है तो उसको ज़रा इग्नोर मारिएगा। तो नंबर 10 पे है 2021 में रिलीज shershaah, एक बहुत ही ज़बरदस्त, एक बहुत ही लाजवाब बॉलीवुड फिल्म। इस फिल्म में जिस तरह से सिद्धार्थ मल्होत्रा ने कैप्टन विक्रम बत्रा सर के कैरेक्टर को निभाया था, वो सच में काबिल तारीफ़ है। इस फिल्म के सीन्स, इस फिल्म के डायलॉग्स, इस फिल्म के एक्शन सीक्वेंस, इस फिल्म के गाने, इस फिल्म में सभी के परफॉर्मेंसेज लाजवाब। इस फिल्म की स्टार कास्ट में हैं सिद्धार्थ मल्होत्रा, कियारा आडवाणी, शिव पंडित, निकित अंधीर, पवन चोपड़ा और साहिल वेद आदि आदि। और ये फिल्म अमेज़न प्राइम वीडियो पे अवेलेबल है, आप बिना किसी डाउट के इस मूवी को देख सकते हैं। और फिर नौवें नंबर पे है 2019 में release uri the surgical strike. जैसे कि 2021 में पूरे साल सिर्फ और सिर्फ shershaah का बोलबाला था, वैसे 2019 में पूरे साल सिर्फ एक ही फिल्म का बोलबाला था और वो फिल्म थी uri the surgical strike. पर भगवान जाने क्यों 2019 में सारे अवार्ड्स, सारे के सारे अवार्ड्स सिर्फ और सिर्फ गली बॉय को मिले थे। उरी फिल्म के डायरेक्टर हैं आदित्य धर और इस फिल्म की मेन स्टार कास्ट में हैं विक्की कौशल, यामी गौतम, परेश रावल, मोहित रैना, कीर्ति कुल्हारी और रजत कपूर। और सच में विक्की कौशल ने इस फिल्म में लाजवाब से भी 2-3 लेवल ऊपर वाली एक्टिंग करी थी। और जब मैंने इस फिल्म को फर्स्ट टाइम देखा था तब मेरे मन में सबसे पहले यही थॉट आया था कि मैंने इस मूवी को थिएटर में क्यों नहीं देखा। इस फिल्म के सीन्स, इस फिल्म के डायलॉग, इस फिल्म में सभी के परफॉर्मेंसेज ए वन और इस फिल्म का फेमस डायलॉग हाउस द जोश। और ये फिल्म जी फाइव पे अवेलेबल है, आप बिल्कुल बिना किसी डाउट के ये फिल्म अपने पूरी फैमिली के साथ बैठ के देख सकते हैं। और फिर 8वें नंबर पे है 2001 में रिलीज lagaan फिल्म। और lagaan एक ऐसी फिल्म है जिसके बारे में मुझे कुछ भी बोलने की ज़रूरत नहीं है। हम सब जानते हैं कि lagaan एक कितनी ज़्यादा वेल मेड मूवी है। इस फिल्म के डायरेक्टर हैं आशुतोष गोवारिकर सर और इस फिल्म की मेन स्टार कास्ट में हैं आमिर खान, यशपाल शर्मा, ग्रेसी सिंह, दयाशंकर पांडे, अखिलेंद्र मिश्रा और प्रदीप राम सिंह रावत आदि आदि। और ये फिल्म नेटफ्लिक्स पे अवेलेबल है, अगर नहीं देखी आपने ये फिल्म तो ज़रूर ज़रूर देखिएगा। और सातवें नंबर पे अगेन आमिर खान की फिल्म है और ये फिल्म है 2006 में release Rang De Basanti. Excellent movie, outstanding movie, बस यही दो शब्द हैं इस मूवी के लिए। इस मूवी में वो हर चीज़ है जो एक देशभक्ति वाली मूवी में होनी चाहिए। पेट्रियोटिज्म, इमोशंस, बढ़िया गाने, सभी की बढ़िया एक्टिंग और एक बहुत ही अच्छी स्टार कास्ट। इस फिल्म के डायरेक्टर हैं राकेश ओम प्रकाश मेहरा और इस फिल्म की मेन स्टार कास्ट में हैं आमिर खान, सिद्धार्थ, सोहा अली खान, शर्मन जोशी, कुणाल कपूर, अतुल कुलकर्णी, वहीदा रहमान, R Madhavan sir, etcetera etcetera. और दोस्तों जो इस फिल्म का क्लाइमैक्स है, जो इस फिल्म का वो एंड का सीन है, वो सीन जब मैंने फर्स्ट टाइम देखा था तो मुझको रोना आ गया था, सच में मुझको रोना आ गया था। और गानों की तो खैर क्या ही तारीफ़ करनी। और ये फिल्म नेटफ्लिक्स पे अवेलेबल है, आप जाके ये फिल्म ज़रूर ज़रूर देखिएगा। और फिर छठे नंबर पे है वो मूवी जो मुझे पर्सनली बहुत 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 पसंद है। ये फिल्म है 2004 में रिलीज lakshya है। इस फिल्म के डायरेक्टर हैं फरहान अख्तर और इस फिल्म की मेन स्टार कास्ट में है ऋतिक रोशन, अमिताभ बच्चन, प्रीति जिंटा, रणवीर शौरी, परमीत सेठी, एटसेट्रा एटसेट्रा। और ये फिल्म अमेजॉन प्राइम वीडियो और नेटफ्लिक्स इन दो प्लेटफॉर्म्स पे अवेलेबल है। अगर आपने फिल्म नहीं देखी है तो ज़रूर ज़रूर देखिएगा। और अब बारी है टॉप फाइव मूवीज़ की। और दोस्तों अब जो ये टॉप फाइव मूवीज़ हैं ये किसी भी तारीफ़ की मोहताज नहीं है। मैं बस इनके नाम बोलूँगा और आप नाम सुनते समझ जाएंगे कि ये फिल्में कितनी लाजवाब फिल्में हैं। पाँचवें नंबर पे है सन 1965 में आई मनोज कुमार सर की फिल्म shaheed. जब मैं ये लिस्ट बनाने बैठा था तब मैं सोच रहा था कि अगर मैं इस लिस्ट में मनोज कुमार सर की फिल्म्स के नाम नहीं लिखूंगा तो ये लिस्ट बुरा मान जाएगी, ये लिस्ट अधूरी रह जाएगी अगर इसमें मनोज कुमार सर की फिल्में नहीं आएंगी। और shaheed एक बहुत बहुत अच्छी फिल्म है। ये फिल्म भगत सिंह जी के जीवन पर आधारित है और इस फिल्म को आप किसी भी हालत में मिस नहीं कर सकते। ये फिल्म जी फाइव पे अवेलेबल है, अभी कहीं भी जाकर देखिए। इस फिल्म के डायरेक्टर हैं श्री राम शर्मा सर और इस फिल्म की मेन स्टार कास्ट में हैं मनोज कुमार जी, प्रेम चोपड़ा जी, प्राण सर, मनमोहन सर और मदनपुरी सर आदि आदि। सच में आउटस्टैंडिंग मूवी। और चौथे नंबर पे अगेन एक ऐसी फिल्म है जो भगत सिंह जी की लाइफ पर बेस्ड है और उस फिल्म का नाम है the legend of Bhagat Singh. ये फिल्म आई थी 2002 में और उस फिल्म के डायरेक्टर हैं राजकुमार संतोषी सर और इस फिल्म की मेन स्टार कास्ट में है अजय देवगन sir, Sushant Singh, Raj Babbar sir, Mukesh Tiwari sir आदि आदि। और ये film Jio cinema, Netflix, Amazon Prime और वूट पे अवेलेबल है और आप इस फिल्म को जियो सिनेमा पे एकदम फ्री में देख सकते हैं और ये फिल्म मिस करने वाली बिल्कुल भी नहीं है। इस फिल्म में सभी के परफॉर्मेंसेस, खासकर अजय देवगन सर का परफॉर्मेंस, हैट्स ऑफ। और अब बारी है टॉप थ्री मूवीज़ की और मैं पूरी पूरी गारंटी दे रहा हूँ कि आप इन तीन में से एक भी मूवी को गैस नहीं कर पाएंगे। तो नंबर थ्री पे है 1970 में रिलीज्ड मनोज कुमार सर की सुपर हिट ब्लॉकबस्टर बहुत ही सुंदर फिल्म purab aur pashchim. अब मैंने इस फिल्म का नाम बोल दिया है तो मुझे कुछ भी बोलने की ज़रूरत नहीं है कि ये फिल्म कितनी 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 ज़्यादा बढ़िया फिल्म है। हमारे भारत देश की सुंदरता को जिस तरीके से इस फिल्म में दिखाया गया है वो सच में काबिल तारीफ़ है। इस फिल्म के डायलॉग्स, इस फिल्म में सभी की परफॉर्मेंसेस और इस फिल्म का वो गाना है प्रीत जहाँ की रीत सदा। और आप जब इस फिल्म को देखेंगे तो आपके मन में सबसे पहले यही थॉट आएगा कि अब ऐसी फिल्में बनती क्यों नहीं है बॉलीवुड में। इन्हें कहते हैं ट्रूली patriotic movies. इस फिल्म के डायरेक्टर हैं मनोज कुमार सर और इस फिल्म की मेन स्टार कास्ट में है मनोज कुमार सर, सायरा बानू जी, अशोक कुमार जी, प्राण सर, प्रेम चोपड़ा सर और Vinod Khanna sir, etcetera etcetera. अगर आपने फिल्म नहीं देखी है तो अभी कभी जाइए और जी फाइव पर इस फिल्म का मज़ा उठाइए। अब बारी है दूसरे नंबर की, और दूसरे नंबर पे है 2003 में release multi starrer film L O C Kargil. Kargil war पर बनी एक बहुत ही बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त फिल्म। इस फिल्म के डायरेक्टर हैं जेपी दत्ता सर और इस फिल्म की मेन स्टार कास्ट में है Ajay Devgan sir, Sanjay Dutt sir, Sunil Shetty sir, Abhishek Bachchan sir, Saif Ali Khan, Akshaye Khanna sir, Nagarjun sir, Sanjay Kapoor sir, Ashutosh Rana sir, etcetera etcetera. अब आप सोचिए, इतने ग्रेट डायरेक्टर, इतनी ग्रेट स्टार कास्ट, तो ये फिल्म कितनी ज़्यादा लाजवाब होगी। और ये फिल्म अभी तक की बॉलीवुड की सबसे लंबी फिल्म है। ये फिल्म पूरे सवा चार घंटे की फिल्म है और इस फिल्म के बारे में मैं और कुछ भी नहीं कहूँगा। ये फिल्म यूट्यूब पे फ्री में अवेलेबल है, आप जाके अभी कभी ज़रूर ज़रूर देखिएगा। और अब बारी है नंबर वन की, और मैं श्योर हूँ कि आप में से बहुत लोगों को पता लग गया होगा कि अब मैं नंबर वन पे किस मूवी का नाम लेने वाला हूँ। तो नंबर वन पे है 1997 में released Border, JP Dutta sir जैसे ग्रेट डायरेक्टर और स्टार कास्ट, भाई पूछो मत, Sunny Deol sir, Sunil Shetty sir, Jackie Shroff sir, Akshaye Khanna sir, Puneet Issar sir, Kulbhushan Kharbanda ji और भी बहुत सारे एक्टर्स हैं इस मूवी में। और ये फिल्म लाजवाब, बेहतरीन, ग्रेट। इन शब्दों के अलावा मेरे पास कोई शब्द नहीं है जिससे मैं इस फिल्म की तारीफ़ कर सकूं। ये मूवी अमेज़न प्राइम पे अवेलेबल है, अभी कभी जाकर ज़रूर देखिए। इस फिल्म के सीन्स, फिल्म की लोकेशन, फिल्म का डायरेक्शन, फिल्म का स्क्रीन प्ले, फिल्म के डायलॉग्स, फिल्म में सभी का परफॉर्मेंस आउटस्टैंडिंग। तो दोस्तों ये थी बॉलीवुड की 10 सबसे बेहतरीन patriotic movies मेरी नज़र में, और मैं दिल से चाहता हूँ कि आप ये सभी मूवीज़ ज़रूर ज़रूर देखें।
खासकर अपने बच्चों को दिखाएं इन मूवीज़ को, ताकि इन मूवीज़ से वो इंस्पायर हों, उनके दिल में देशभक्ति की भावना जागे। और मैं जानता हूँ कि अब भी बहुत सारी फिल्म्स रह गई हैं जिनका मैंने नाम नहीं लिया है, और उस चीज़ के बहुत सारे कारण हो सकते हैं। पहला रीज़न तो ये कि मैंने वो फिल्म देखी ना हो, दूसरा ये कि वो टॉप टेन की कैटेगरी में फिट ना बैठती हों, और तीसरा ये कि जितना वो मूवीज़ आपको पसंद है उतना वो मुझको पसंद ना हो। और मैंने जैसा कि पहले कहा था कि ये लिस्ट मेरी पर्सनल लिस्ट है। और अब एक लास्ट लिस्ट है टॉप टेन पेट्रियाटिक सॉन्ग्स की लिस्ट, और मैं फटाफट से इन दस के दस सॉन्ग्स का नाम ले रहा हूँ क्योंकि मुझको ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि ये सॉन्ग किस फिल्म का है, इस सॉन्ग को किस सिंगर ने गाया है। तो नंबर दस पे है जय हो, और नंबर नौ पे मैंने बहुत सोचा और बहुत सोच समझ के नंबर नौ की पोजीशन टाई हो गई है। नंबर नौ पे है दो गाने, सबसे पहला नन्ना मुन्ना राही हूँ और दूसरा सुनो गौर से दुनिया वालों। और नंबर आठ पे है ए मेरे वतन के लोगों, और नंबर सात पे है दिल दिया है जान भी देंगे ए वतन तेरे लिए, और नंबर छः पे है ये देश है वीर जवानों का, और नंबर पाँच पे है मेरे देश की धरती, और अब नंबर चार पे है संदेशे आते हैं, और नंबर तीन पे है माँ तुझे सलाम, और नंबर दो पे है एक बहुत ही बेहतरीन गाना तेरी मिट्टी, और अब नंबर वन यानी कि मेरी नज़र में बॉलीवुड का अब तक का बेस्ट पेट्रियाटिक सॉन्ग, और उस सॉन्ग का नाम है है प्रीत जहाँ की रीत सदा, एक बहुत ही सुंदर गाना। तो दोस्तों ये थी मेरी list top ten best patriotic movies और top ten best patriotic songs of bollywood की। आई होप कि आपको मेरी ये लिस्ट और मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी, और अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, share करें और कमेंट करें, और मुझे बताएं कमेंट में कि इन दस मूवीज़ और इन दस गानों में से आपकी फेवरेट मूवी और आपका फेवरेट गाना कौन सा है। और जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमारे Instagram पेज को भी फॉलो कर लीजिएगा जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और आप सभी को happy happy Republic Day, Vande Mataram, और देखते रहिए MovieVerse.